जय हिंद दोस्तों, इंडियन आर्मी अग्निवीर के तरफ से नर्सिंग असिस्टेंट के लिए आप सभी को बता दें, जितने भी आपका एआरओ है सभी एआरओ के लिए नर्सिंग असिस्टेंट का नई भर्ती आपका आ चुका है। यहाँ पे आप सभी देखेंगे सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट, और इस भर्ती के अंतर्गत आपका मैक्सिमम जो एज लिमिट है वह तेईस बरस रखा गया है। आप सभी यहाँ पर देखेंगे इसमें जो आपका एज लिमिट है साढ़े सत्रह से लेकर तेईस बरस रखा गया है। तो कंप्लीट डिटेल्स आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। जो भी candidate soldier technical nursing assistant के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं इंडियन आर्मी के अंतर्गत, और अभी इसका नोटिफिकेशन यहाँ पे रिलीज किया गया है। सबसे पहले देख लीजिए बिहार एंड झारखंड इस स्टेट का आ चुका है। इसके अलावा दोस्तों जो भी कैंडिडेट यहाँ पे बिलोंग करते हैं हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, इसके अलावा चंडीगढ़ या इसके अलावा दिल्ली, उनका भी वैकेंसी आ चुका है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखेंगे उत्तर प्रदेश एंड उत्तराखंड, इन सभी स्टेट का भी भर्ती आपका आ चुका है नर्सिंग असिस्टेंट के लिए, और इसमें तेईस बरस आपका एज लिमिट मैक्सिमम रखा गया है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे और काफ़ी सारे, यानी कि जितने भी आपका भारत के अंतर्गत स्टेट है या जितने भी ई आर ओ है स्टेट के अंतर्गत जितने भी ई आर ओ या डिस्ट्रिक्ट आता है, सभी का वैकेंसी यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है। तो चलिए यहाँ पे सभी के डिटेल्स आपको बता देते हैं। सभी ई आर ओ के भर्ती का डिटेल्स आपका सेम है, केवल हाइट में आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, बाकी सभी डिटेल्स आपका सेम है। तो चलिए यहाँ पर देख लीजिए, ये जो नोटिफिकेशन है बिहार एंड झारखंड स्टेट के लिए है, और इसमें आप सभी देखेंगे invite online application form male candidate, यानी कि मेल कैंडिडेट के लिए आपका ये भर्ती है। और यहाँ पे पोस्ट की बात करें तो for soldier technical nursing assistant या नर्सिंग असिस्टेंट वेटनरी, यानी कि यहाँ पे नर्सिंग असिस्टेंट या नर्सिंग असिस्टेंट वेटनरी के लिए आपका पोस्ट है। और यहाँ पर देख सकते हैं फॉर दो हज़ार तेईस चौबीस, और इसकी फॉर्म आज से आपका शुरू किया गया है सोलह फरवरी 2023 से और 15 मार्च 2023 तक चलेगा। और ऑनलाइन एग्जाम डेट की बात करें तो 17 अप्रैल 2023 से आपका शुरू होने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए जो आपका ये भर्ती है, इसके अंतर्गत सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो फेज वन के अंतर्गत आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा। सबसे पहले आपका ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। और दोस्तों आप सभी को बता दें, ऑनलाइन एग्जाम की तैयारी करने के लिए बेस्ट बुक रहेगा चक्षु पब्लिकेशन का। यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें आपको 50 सल्व प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा 2400 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न, और इसके अंतर्गत जितने भी आपका प्रैक्टिस सेट है सभी प्रैक्टिस सेट का सॉल्यूशन एंड आंसर सभी कुछ आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगा। और चक्षु पब्लिकेशन के तरफ से सोल्जर जीडी के लिए, इसके अलावा क्लर्क के लिए, इसके अलावा ट्रेड्समैन के लिए, इसके अलावा टेक्निकल के लिए, सभी ट्रेड के लिए अलग अलग प्रैक्टिस सेट आता है। तो जिस भी ट्रेड की आप तैयारी कर रहे हैं उसका प्रैक्टिस सेट परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं।
अब दोस्तों जब आपका ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा और जो भी कैंडिडेट ऑनलाइन एग्जाम में क्वालिफाई होंगे उनका जो है यहाँ पे सेकेंड फेज में रिक्रूटमेंट रैली होगा और रिक्रूटमेंट रैली के अंतर्गत आपका फिजिकल टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट रिलीज किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे जो आपका इस भर्ती के अंतर्गत सिलेक्शन प्रोसेस, जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया गया है 15 मार्च 2023 तक इसका लास्ट डेट है। एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें तो दो सौ पचास रुपया आपका एग्जामिनेशन फ़ी रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो जो सोल्जर टेक्निकल आपका नर्सिंग असिस्टेंट या नर्सिंग असिस्टेंट वेटनरी की जो पोस्ट है इसके अंतर्गत साढ़े सत्रह से लेकर तेईस बरस एज लिमिट रखा गया है। बाकी आपका जितने भी पोस्ट है, जीडी का हो गया, क्लर्क का हो गया, ट्रेड्समैन का हो गया, टेक्निकल का हो गया, उन सभी के लिए साढ़े सत्रह से इक्कीस है। लेकिन जो आपका नर्सिंग असिस्टेंट है एन ए, इसके लिए आपका साढ़े सत्रह से तेईस है। और इसमें एक अक्टूबर 2000 से लेकर एक अप्रैल 2006 के बीच जिस भी कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ है वह कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हाइट की बात करें तो एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर, तो ये बिहार एंड झारखंड स्टेट के लिए है। आपके स्टेट का जो है अलग हाइट हो सकता है क्योंकि अलग अलग स्टेट का अलग अलग हाइट रहता है। इसके बाद दोस्तों चेस्ट आपका सतहत्तर सेंटीमीटर मांगा जाएगा और पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे नर्सिंग असिस्टेंट के लिए जो क्वालिफिकेशन है आपका ten plus two pass out होना चाहिए इंटरमीडिएट, और इंटरमीडिएट में जो है आपका बायोलॉजी होना चाहिए। आप सभी को बता दें physics, chemistry, biology and English अगर आप सभी का टेन प्लस टू में है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और फिफ्टी परसेंट आपका ओवरऑल और फोर्टी परसेंट प्रत्येक सब्जेक्ट में होना चाहिए। या इसके अलावा अगर आप सभी ten plus two physics, chemistry, botany, zoology and English से किए हैं तो भी आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इस भर्ती के अंतर्गत और काफ़ी सारे यहाँ पे डिटेल्स दिए गए हैं और जैसे कि मैंने आपको रिक्रूटमेंट प्रोसेस ऑलरेडी बता दिए हैं, दो फेज में होगा। एक फेज में आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा और सेकेंड फेज में जो आपका फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो आपका होने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे निगेटिव मार्किंग आपका 25% किया गया है, यानी कि वन बाई फोर आपका निगेटिव मार्किंग इसमें रहने वाला है। तो ये इस भर्ती का जो है कंप्लीट डिटेल्स है। आई होप आप सभी समझ गए होंगे। और जितने भी आपका ई आर ओ है सभी ई आर ओ का भर्ती यहाँ पे आ चुका है। तो नर्सिंग असिस्टेंट का अभी तक आपका भर्ती नहीं आया था, जो कि फाइनली आपका यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है। तो आप सभी इसका डिटेल्स देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे फिजिकल की बात करें तो 1.6 किलोमीटर का आपका इसमें फिजिकल होगा, जो कि आपको 5 मिनट 45 सेकेंड से जो है करना होगा। 5 मिनट 45 सेकेंड तक आपको इसमें समय मिलेगा। और इसमें आप सभी को बता दें नीड टू क्वालिफाई, यानी कि किसी तरह के नंबर नहीं मिलेंगे, बीम भी आपको करना होगा जिसे क्वालिफाई आपको केवल करना होगा, नौ फीट डिच जिसे आपको केवल क्वालिफाई करना है, और जिग जैग बैलेंस इसे भी केवल क्वालिफाई करना है। पहले जो है इसमें नंबर मिलता था, लेकिन इस बार जो है केवल क्वालिफाइंग नेचर इसे रखा गया है। तो दोस्तों इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर चेक कीजिए। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।